एक अक्टूबर से बदलने वाले हैं ये बड़े नियम, अभी जान लीजिए पूरी जानकारी, नहीं तो बाद में पड़ेगा पछताना। सितंबर के बाद नहीं खरीद पाएंगे सिम और ना जमा कर पाएंगे अकाउंट में पैसा। भारत सरकार ने कर दिया बड़ा निर्णय। सितंबर के बाद अक्टूबर में हो जाएगा भारत के कई नियमों में बड़ा बदलाव। भारत के किसानों को भी करना होगा ये काम। हमारे साथ समझिए भारत के नए नियम का पूरा नया इंतजाम। भारत सरकार एक अक्टूबर से बहुत सारे बदलाव करने जा रही है, जिन बदलाव के बारे में आपको जानना बहुत जरूरी है, नहीं तो बाद में पछताना पड़ेगा, क्योंकि इसके बाद वो सभी काम रुक जाएंगे जो आपके लिए बहुत जरूरी हैं। तो खबर को ध्यान से सुनिए और समझिए ताकि आपको बाद में ना पछताना पड़े और जो काम अक्टूबर के बाद नहीं होंगे उनको आप अभी खत्म कर लें। इन कामों में कुछ ऐसे भी काम हैं जो आपको आर्थिक तौर पर बहुत नुकसान पहुंचा सकते हैं। दरअसल केंद्र सरकार अक्टूबर महीने की पहली तारीख को कुछ नियमों में बड़ा बदलाव करने जा रही है। इन्हीं बदलाव में से एक बदलाव 2000 के नोट को लेकर भी है। दरअसल अभी हाल ही में केंद्र सरकार और आरबीआई द्वारा देश भर में 2000 के नोटों में पूरी तरह से रोक लगाने का फैसला किया गया था। केंद्र सरकार और आरबीआई की तरफ से निर्णय लिया गया था कि 30 सितंबर के बाद किसी भी प्रकार के 2000 के नोटों का चलन नहीं होगा और सरकार ने देशवासियों से अनुरोध किया था कि वो अपने पास रखे 2000 के नोट को 30 सितंबर तक बैंक में जाकर जमा करवा ले और फिर नोट बदलवा ले। इसलिए आपके पास अगर 2000 के नोट रखे हुए हैं तो इस नोट को आप अक्टूबर से पहले ही बदल लीजिए, नहीं तो आपको इसके बाद बड़ा आर्थिक जोखिम झेलने को मिल सकता है। और इसी क्रम में अगली खबर या अगला नियम भारत के किसानों को लेकर है। इस नियम में भी सितंबर के बाद बदलाव कर दिए जाएंगे। दरअसल सितंबर के बाद किसान सम्मान निधि योजना के तहत अपने खाते को ई केवाईसी से अपडेट नहीं किया जा सकेगा। ये सभी किसान 30 सितंबर तक किसान सम्मान निधि योजना की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अपने खाते को ई केवाईसी से अपडेट करवा लें, अन्यथा केंद्र सरकार द्वारा दी जाने वाली किसान सम्मान निधि योजना के तहत पंद्रहवीं किस्त का लाभ उन सभी किसानों को नहीं दिया जाएगा जिन्होंने अपने खाते को ई केवाईसी को लेकर अभी तक अपडेट नहीं किया है। इसी क्रम में अगला नियम, अगली योजना यह है, अगर आपने पोस्ट ऑफिस की छोटी बचत योजना के तहत अपने पैसों का निवेश किया है तो आप 30 सितंबर से पहले अपने पोस्ट ऑफिस या फिर अपने निजी बैंक ब्रांच में जाकर अपने आधार कार्ड नंबर सबमिट करवा दें, अन्यथा 30 सितंबर के बाद से छोटी बचत योजना के तहत मिलने वाले सभी लाभ और आपके अकाउंट को रोक दिया जाएगा और इसके बाद आपको इस योजना का लाभ मिलने में दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो अच्छा रहेगा कि आप अभी इस योजना से जुड़ी अपडेट करवा दें। और अगली जो खबर है वो आम जनमानस से जुड़ी है, यानी अगर आपका भी राशन कार्ड है तो खबर को ध्यान से सुनिए और समझिए और पालन कीजिए, अन्यथा आपको बाद में पछताना पड़ेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि राशन कार्ड धारकों को अपने राशन कार्ड को 30 सितंबर तक अपने आधार कार्ड से लिंक करवाना अनिवार्य कर दिया है, अन्यथा उनके राशन कार्ड को केंद्र सरकार के द्वारा निरस्त कर दिया जाएगा और फिर आपको राशन नहीं मिलेगा। इसी क्रम में अगली खबर यह है कि सितंबर महीने के बाद सिम को लेकर बड़े बदलाव होने जा रहे हैं, जिसके अनुसार 30 सितंबर तक सेल्स सेंटर करना अनिवार्य है ताकि फर्जी सिम बेचने वाले दुकानदारों के खिलाफ कड़ी कार्यवाही की जा सके और फर्जी सिम के तहत होने वाले स्कैम को रोका जा सके। ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि बीते कई दिनों से फर्जी सिम के द्वारा लोगों से भारी मात्रा में धन उगाही की जा रही है, साथ ही इन सिमों के द्वारा लोगों को ब्लैकमेल भी किया जा रहा है। इसलिए सरकार ने ये कदम उठाया ताकि इस तरह के साइबर अपराध को कम किया जा सके। Bureau report, PDN news.